एक बार फिर आप सभी का सागा दें मेरे सेने वीडियो में जैसा कि हमने आप तक श्रीमत भगवत गीता के प्रधम अदिया है कुरू शेत्र के यूजिस्थल में सेने निरिक्षन से 40 लोग जानें और समझें आज हम उसके आगे 47 लोग जानेंगे और समझेंगे तो एसे वी में जैसी कृष्ण जरूर लिखे हैं आज का 31 स्लोग है संक्रव नर्कायवे कुल ग्रहाना कुलस्यच पतंती पित्रों हुश्याम लुप्तर बिंडों करिया है इस लोग में कहा है अब आंचित्य संतानों की व्रधी से निश्चे ही परिवार के लिए तथा बारेवारी प पतित्त कुलों के पूर्खे पित्र लोग गिर जाते हैं क्योंकि उन्हें जल तथा पिन डान देने की क्रिया समाप्थ हो जाती है शलोक से तातपर यह सकाम कर्म के विधी विधानों के अनूसर उलके पितरों को समख समर पर जल तथा पीन डान दिया जाने चाहिए यह डान विश्नु कुझाद्वारा किया जाता है क्योंकि विश्नु को अरपित भोजन से उचित भाग यानि प्रसाद के खाने से सारे पाप कर्मों से उधार हो जाता है कभी-कभी पित्रगंड वीविद प्रकारों के पाप कर्म से ग्रस्त हो सकते और कभी-कभी उन में से कुछ को इस्तूल शरीर प्राप न हो सकने के कारण उन्हें प्रेतों के रूप में, सुक्ष में शरी धारन करने की लिए बात दि होना पड़ता है अतर जब वंशजो द्वारा पित्रों को प्रसाद अर्पित किया जाता है तो उनका प्रेतियों या अन्नी प्रकार के दुख में जीवन से उधार होता है पित्रों को इस तरह की साहिता पोहँचाना गुल परंपरा है और जो लोग भक्ती का जीवन यापन नहीं करते, उन्हें ये वहनुष्ठान करने होते हैं क्यों भक्ती से ही मनुष्यों, सेकरों क्या हजारों पित्रों को ऐसे संकटों से उबार सकता है भागवत में कहा गया है कि शरण ग्रहन करता है और इस पत पर गंभीरता पुर्वक चलता है वह देवताओं मुनियों सामाने जीवों स्वचनों मनुष्यों या पित्रों के प्रति अपने कर्टव्य या जिन्ट से मुक्त हो जाता है श्री भगवान की सेवा करने वेसे एसे दाइद्वा अपने लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइगन को और बेपेस करें और कमेंट में जैश्री कृष्चन लिए और ज़्यादा शेयर करें